Hello students, myself Niyati Gupta. पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था स्टूडेंट्स कि न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, न्यूट्रिशन क्या होता है, कितने टाइप का होता है और जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमें किस किस फूड से मिलते हैं। तो स्टूडेंट्स आज हम photosynthesis एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स photosynthesis का रोल क्या होता है प्लांट्स में? Photosynthesis एक प्रोसेस होता है जिसकी हेल्प से जो प्लांट्स होते हैं अपना फूड खुद बनाते हैं। पहले photosynthesis की डेफिनेशन देखते हैं students. Photosynthesis, it is the process by which plants make their own food by the help of sunlight, water, minerals and, and carbon dioxide. तो स्टूडेंट्स photosynthesis एक ऐसा प्रोसेस है जिससे प्लांट्स अपना खुद का फूड बनाते हैं बाय द हेल्प ऑफ कुछ material like sunlight, water, minerals and carbon dioxide. तो स्टूडेंट्स अब हमें ये चीज देखनी है कि photosynthesis प्लांट के कौन से पार्ट में होती है। साइट ऑफ photosynthesis क्या होता है, इसका मतलब site of photosynthesis is leaves. Students leaves क्यों होती हैं इसके ऊपर बात करते हैं। ये भी एक क्वेश्चन उठता है कि photosynthesis सिर्फ लीव्स में ही क्यों होता है। तो स्टूडेंट्स लीव्स जो होती हैं ग्रीन होती हैं और जो उनका ग्रीन कलर होता है वो उनमें प्रेजेंट क्लोरोफिल की वजह से होता है। जो क्लोरोफिल होता है स्टूडेंट्स वो सनलाइट को ट्रैप करता है क्योंकि उसमें मीजोफिल मीजोफिल सेल्स होते हैं, मीजोप्लास्ट सेल्स होते हैं। तो स्टूडेंट्स इसी वजह से लीव्स जहां पे भी क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा वहां पे photosynthesis होगी। और क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है? लीव्स में। तो इसी वजह से leaves is the main site of photosynthesis. Students, अब हम इसके ऊपर बात करते हैं एक और चीज पहले कि लीव्स जो होती हैं वो एक फूड फैक्ट्री के तरह काम करती हैं प्लांट्स में, कि जितना भी मटेरियल है खाना बनने के लिए वो सब पहले ट्रांसपोर्ट होगा लीफ में, लीफ में खाना बनेगा और फिर जब वहां पे फूड प्रिपेयर हो जाएगा प्लांट के लिए, जिस भी पार्ट के प्लांट को जरूरत होगी फूड की, फिर वो फूड लीफ से उस अनदर पार्ट में ट्रांसपोर्ट होगा। I hope आप लोगों को ये क्लियर होगा। अब हम यहाँ पे रॉ मटेरियल्स के बारे में बात करते हैं। ये भी एक क्वेश्चन पूछते हैं कि what is the raw, raw material for photosynthesis. तो स्टूडेंट्स चलिए हम इसको एक क्वेश्चन के तौर पे ही लिखते हैं। What is the raw materials, raw materials for photosynthesis. तो स्टूडेंट्स रॉ मटेरियल कौन-कौन से होते हैं जो हमने यहाँ पे लिखे हैं? Sunlight, water, minerals and carbon dioxide. First is sunlight, water, mineral, carbon dioxide. तो स्टूडेंट अब हम ये बात करते हैं कि ये जो रॉ मटेरियल्स होते हैं प्लांट को नेसेसरी photosynthesis के लिए, अपना फूड प्रिपेयर करने के लिए, तो ये प्लांट को कहाँ से मिलते हैं? स्टूडेंट्स जो सनलाइट है ऑब्वियसली वो तो सन से ही मिलेगा। इसका मतलब कि हमें कहीं ऐसी जगह पे प्लांट लगाना चाहिए जहां पे सनलाइट आ रही हो, डायरेक्ट सनलाइट आ रही हो, जहां पे उसे सनलाइट मिले वहां पे हमें प्लांट लगाना चाहिए। फर्स्ट कंडीशन तो ये हो गई स्टूडेंट्स। जो वाटर और मिनरल्स होते हैं वो आते हैं स्टूडेंट्स सॉइल से। सॉइल में ही प्रेजेंट होते हैं वाटर मिनरल जो रूट एब्जॉर्ब करता है, एब्जॉर्ब करता है by the process of osmosis, वो अपने अंदर लेता है स्टूडेंट्स पानी और मिनरल्स को, और फिर उसके बाद by the help of vessels, कुछ टाइप की वेसल प्रेजेंट होती हैं प्लांट में, उनको हम वैसे जाइलम वेसल्स बोलते हैं। मैं आप लोगों को ये भी बता रही हूँ कि उन, उसको वैसे जाइलम वेसल्स बोलते हैं, पर आप लोगों के में सिर्फ जाइलम लिखा हुआ है तो हम सॉरी सिर्फ वेसल्स लिखा हुआ है, तो फिर हम उसी पे बात करते हैं कि कुछ वेसल्स प्रेजेंट होती हैं जो वाटर और मिनरल्स को रूट टू लीव्स कैरी करती हैं।
यहाँ पे हम लिख लेते हैं present in soil transported to leaves by vessels. Students, अब हम कार्बन डाइऑक्साइड पे आते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए, ह्यूमन बींग्स के लिए एक वेस्ट मटेरियल है, एक हार्मफुल चीज है, जिससे अगर हमारी बॉडी में ज्यादा प्रेजेंट हुआ तो हमारी डेथ भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, बहुत ही हार्मफुल होती है हम लोगों के लिए। बट प्लांट्स के लिए ये एक बहुत ही यूजफुल चीज है जिसको हम एक्सहेल करते हैं, प्लांट उसे इनहेल करके अपना फूड बनाती है। तो अब स्टूडेंट्स, वो कार्बन डाइऑक्साइड को प्लांट अपने अंदर कैसे लेती है? लीफ पे छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, बहुत छोटे-छोटे, जिसे हम स्टोमेटा बोलते हैं। स्टोमेटा जो होता है स्टूडेंट्स, वो गार्ड सेल्स से कवर होता है। हम उसका डायग्राम मे बी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, या अगर टाइम मिला तो इसी क्लास में। तो स्टूडेंट्स, वो जो स्टोमेटा होता है वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाती है और ऑक्सीजन बाहर आती है। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, by the help of stomata present on leaves. Okay students, I hope आप लोगों को ये सब कुछ क्लियर हो रहा होगा। तो स्टूडेंट्स, अब जब एक्सेस वाटर हो जाता है तो वो जो वाटर हो जाता है ना, पानी, वो वहाँ से, अ, ये स्टोमेटा से लू-, लॉस भी होने लगता है हाथ के हाथ वाटर का, बाय ट्रांसपिरेशनल पुल। अभी आप लोगों को ये सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, बट जो वाटर लॉस होता है जिसे हम ट्रांसपिरेशन बोलते हैं, वो भी स्टोमेटा के थ्रू ही होता है स्टूडेंट्स। सनलाइट बाय सन। और स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों से इस चीज का रीजन भी पूछ लिया गया तो फिर रीजन क्या है, हम यहाँ पे साइड में लिख लेते हैं reason, presence of chlorophyll. Students, एक और चीज, कि जो photosynthesis होती है वो ग्रीन स्टेम में और ग्रीन ब्रांचेस में भी हो सकती है जहां पे क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। जो भी चीज ग्रीन है वहां पे हो सकती है, जैसे कि लीव्स हो गई, वो ग्रीन होती हैं, ग्रीन लीव्स में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है तो वहां पे photosynthesis हो सकती है। ग्रीन, ग्रीन स्टेम्स में, ग्रीन ब्रांचेस में हो सकती है। स्टूडेंट्स, अब हम ये देखते हैं कि जो photosynthesis होती है अगर वो ना हो तो क्या होगा। स्टूडेंट्स, जैसे कि हम लोग हैं, हम लोग अपने फूड के लिए प्लांट्स पे ही डिपेंड हैं कि प्लांट्स होंगे हमें फूड मिलेगा, हम खाएंगे तभी हम जिंदा रह सकते हैं, उसके बिना तो नहीं हमें, ना ही हमें एनर्जी मिलेगी, ना न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, ना मिनरल्स मिलेंगे, कुछ भी नहीं मिलेगा स्टूडेंट्स हमें। तो स्टूडेंट्स हमारे लिए ये जो प्रोसेस है photosynthesis का वो बहुत ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, क्योंकि इससे प्लांट को तो फूड मिलता ही है, साथ में हमें भी फूड मिलता है। और स्टूडेंट्स अब हमने ये बात करी थी कि green leaves, sorry green stem और ग्रीन ब्रांचेस में भी ये photosynthesis जो होता है वो होता है। तो डेजर्ट में जहाँ पे पानी की कमी होती है, जहाँ पे सॉइल में इतना ज़्यादा वाटर नहीं होता है, क्योंकि जो डेजर्ट है वहाँ पे अंडरग्राउंड वाटर जो है वो बहुत ही नीचे जाके मिलता है, तो इस वजह से जो उनकी रूट्स होती हैं वो बड़ी होती हैं। बट वहाँ पे जैसे हम सब लोगों को पता ही है कि पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जो ट्रांसपीरेशन होती है, अगर हम सोचिए कि हम उसे रोक दें किसी तरह, तो फिर इतना ज़्यादा वाटर लॉस नहीं होगा स्टूडेंट्स, एम आई राइट? तो स्टूडेंट्स वहां पे लीव्स, लीव्स पे वहां पे स्पाइंस और स्केल्स होते हैं जिससे ट्रांसपीरेशन बहुत ही कम, बहुत ही कम ना के बराबर होती है। यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट लिख लेते हैं, the desert plants have scale और spine like leaves to reduce loss of water by transpiration. Student मैं देख लेती हूँ भाई कैमरा में आ रहा है नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है स्टूडेंट्स, let me. हाँ तो स्टूडेंट्स अब आप लोगों को ये दिख, दिख रहा है note, this is important note. Students अब आप लोग चाहते हैं तो मैं यहाँ पे ट्रांसपीरेशन की वो भी लिख देती हूँ डेफिनेशन।
The loss of water, sorry students, through stomata of leaves is called transpiration. अब स्टूडेंट्स हम ये यहाँ पे ऐसे लिख लेते हैं, वाटर और मिनरल्स जो रूट्स से लीफ में ट्रांसपोर्ट होते हैं वो होते हैं वेसल्स के थ्रू। जो लीव्स से फूड ट्रांसपोर्ट होता है अलग-अलग पार्ट्स में प्लांट के, उसको हम क्या, क्या लिखते हैं? Leaf food from leaf to another parts, another parts of plant, वो फ्लोएम के थ्रू होता है स्टूडेंट्स, फ्लोएम के थ्रू। तो स्टूडेंट्स आई होप आप लोगों को ये सब कुछ समझ में आया होगा। अब हम जो है वो स्टोमेटा का जो डायग्राम है वो तो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। पहले हम photosynthesis की एक बहुत ही बेसिक सी वो इक्वेशन है वो देख लेते हैं। Carbon dioxide plus water in presence of sunlight plus chlorophyll gives rise to carbohydrate plus oxygen. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं एक चीज के बारे में आपको बताना चाहूंगी। यहाँ पे जो कार्बोहाइड्रेट है वो ग्लूकोज है। एनसीईआरटी में सिर्फ कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन लिखा हुआ है, पर यहाँ पे जिस कार्बोहाइड्रेट की बात हो रही है स्टूडेंट्स वो ग्लूकोज होता है। जो लीव्स हैं वो ग्लूकोज के फॉर्म में अप-, अपना खाना स्टोर करती हैं, पहली बात। दूसरी बात स्टूडेंट्स, हम एक एक्टिविटी में ये देखेंगे कि जो लीफ है उसमें स्टार्च प्रेजेंट होता है या नहीं होता है। उसका जो टेस्ट होता है वो आयोडीन होता है। ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अभी मैं आप लोगों को बस एक और चीज समझा रही हूँ सेल के बारे में, फिर उसके बाद हम अपनी क्लास ओवर करते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट यहाँ पे हमें अपने एक टॉपिक लेते हैं सेल। सबसे पहले स्टूडेंट जो सेल होती है वो एक बहुत ही basic, basic and functional unit of body, हमारी बॉडी के लिए वो बहुत एक बेसिक और फंक्शनल यूनिट है। The cell is the basic and functional unit of life. Life for all living beings. तो स्टूडेंट्स अब ये जो सेल है वो दिखाई कैसा पड़ता है? सपोज ये एक सेल है, किसी भी शेप में हम ले लेते हैं, ये एक सेल है, सेल। इसके बाहर इसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक सेल मेम्ब्रेन होती है। जैसे कि स्टूडेंट्स आप लोगों जानते ही हैं कि हमारे बॉडी में स्किन है जो हमें प्रोटेक्ट करती है, ऐसी सेल के लिए भी एक सेल मेम्ब्रेन है। सेल मेम्ब्रेन ये इसे प्रोटेक्ट कर रही है स्टूडेंट्स। अब सेल के अंदर एक न्यूक्लियस होता है, डार्क कलर का होता है स्टूडेंट्स, डार्क कलर का। This is nucleus. और यहाँ पे जेली लाइक फ्लूइड होता है स्टूडेंट्स, जिसे हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को ये लेबलिंग समझ में आई, जो ये सेल मेम्ब्रेन होती है वो क्यों प्रेजेंट होती है सेल के बाहर। ये एनसीईआरटी में स्टूडेंट्स एक छोटा सा बॉक्स दे रखा था, मैं आपको उसी को एक्सप्लेन कर रही हूँ। सेल मेम्ब्रेन स्टूडेंट्स सेल के बाहर इसीलिए होती है क्योंकि सेल के अंदर कुछ भी ऐसे ही कुछ भी ना चला जाए जो सेलेक्टिवली जो सेल के लिए अच्छा हो सिर्फ वही सेल में एंटर कर सके, इस वजह से सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। और जो स्टूडेंट्स सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है वो बहुत जरूरी होता है सेल के लिए। इसके फंक्शंस हम कभी हायर स्टडीज में पढ़ेंगे ये, पर अभी के लिए इतना ही काफी है।
तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे का पढ़ेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा और आपका कोई भी अगर डाउट होता है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे को मैसेज कर दीजिए। मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं, उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दी जाएगी आप लोगों के लिए।